उप्खंड अधिकारी घरसाना श्री रामवतार कुमावत द्वारा उप्खंड शेत्र में समर्थन मूल्य पर गेहूं खरीद के संबंध में एक बैठक का आयोजिन किया गया शेत्र में FCI राजफेट द्वारा गेहूं की खरीद सी जाती है उप्खंड शेत्र में तीन खरीद के इंदर घरसाना रावला तथा 365 रखे जाते हैं इस वर्ष गेहूं की तहसील घरसाना में 40,000 MT तहसील रावला में 25,000 MT तथा उप तहसील 365 हेड में 5,000 MT खरीद होने की संबावना है जिसके लिए 14,000,000 कटे की आवश्यक्ता होगी इसके साथ ही चना एवं सरसो की खरीद के लिए घरसाना एवं रावला में 2 खरीद केंदर बनाये जाते हैं सरसो एवं चना के समर्थन मुल्ये पर खरीद के लिए काश्तकार को ऑनलाइन आवेदन किया जाना होता है दोनों तहसीलों के तहसीलदार नायाब तहसीलदार और सचिव घरसाना रावला को निर्देशिक किया गया कि वह किसानों को 15 मार्च 2020 से पूर्व समर्थन मुल्ये पर अपनी फसल को बेचने के लिए रसीद जारी करना सुनिश्चिक करें थाना दिकारी पुलिस थाना घरसाला र यक्तियों का पुलिस वेरिफिकेशन कराएं ताकि कानून विवस्था बनी रह सके उपकंड़ दिकारी श्री राम अफ्तार को मावत में यह भी निर्देश दिये कि प्रतिये खरीद केंदर पर उपस्तित सरकारी प्राइवेट वेक्ती अपनी आईडी सहीत वहां उपस्त कि वहें चुभान झो का लिवस्तार को एानी वार निय कुला रहे आईडी सहीग कि वारी यह वहां प्रतों कि अली थांडीन डिशी वह प्रतों कि 1,1 दो मावताँ है लिवस्तार सepher अनी ऑली जतार कर बदुड रिवस्तार गरैश ל धुरों कि भी और्ल्य वाम जुदार हो